Good morning dear students, class eight science में हम Chapter-9 Reproduction in Animals पढ़ रहे हैं और इसमें हमने रिप्रोडक्शन का पहला टाइप एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन पढ़ लिया था। आज के वीडियो में हम Sexual Reproduction के बारे में पढ़ेंगे और Sexual Reproduction को समझने से पहले हम एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन को एक बार फिर से रिकॉल करेंगे। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसा मोड ऑफ रिप्रोडक्शन होता है? ये ऐसा रिप्रोडक्शन होता है जिसमें सिंगल पेरेंट्स के द्वारा जो है, अ, यंग वंस प्रोड्यूस किए जाते हैं और इसमें बॉडी डिवीजन होता है। सिंगल पेरेंट की जो बॉडी होती है वो, अ, डिवाइड होती है दो इक्वल पार्ट में या दो से और अधिक पार्ट्स में, और, अ, इनमें जो है यूनियन ऑफ, अ, सेक्स सेल्स पाए जाते हैं, या तो मेल पार्ट होता है, फीमेल पार्ट होता है, या यानी कि हम कह सकते हैं मेल और फीमेल पार्ट्स नहीं पाए जाते हैं, सिर्फ सिंगल पेरेंट होता है। और ये, अ, जो है यूनिसेल्युलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं, इसीलिए इनकी, इनका जो बॉडी डिजाइन है वो बेहद सिंपल होता है। और इसमें हमने एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की चार से पाँच मेथड्स पढ़ी थी, बडिंग और ये है जेम्यूल्स, आप देख सकते हैं बडिंग जो है ये हाइड्रा बडिंग शो कर रहा है, ये हाइड्रा का प्लांट है जो कि ये प्रीडोमिनेंटली एक्वेटिक होते हैं, मतलब पूरी तरह से जलमग्न होते हैं, पानी में डूबे रहते हैं। और इनकी जनसंख्या कैसे बढ़ती है, इनकी पॉपुलेशन कैसे इंक्रीज होती है, तो इनमें से एक बर्ड जैसी स्ट्रक्चर डेवलप होती है जो आगे जाके इस तरह से पूरी मैच्योर हो जाती है और मैच्योर होने के बाद जो है इस तरह से इससे सेपरेट हो जाती है और नए, एक नया हाइड्रा बना लेती है। इसके बाद हमने पढ़ा था फ्रेगमेंटेशन इन प्लेनेरिया। प्लेनेरिया ये, ये भी एक ऑर्गेनिज्म है और इसकी बॉडी को अगर आप इस तरह से यानी तीन इक्वल, अ, पार्ट में बांट देंगे तो इसका जो हेड वाले पार्ट से ये वाली साइड बनती है और टेल वाले पार्ट से जो है ये इसका बैक वाला पार्ट बनता है, ठीक है। तो इससे दो जीव बन जाते हैं। तो एक प्लेनेरिया, अ, की बॉडी अगर आप कट करेंगे तो दो नए प्लेनेरियाज बनेंगे, ठीक है। तो टेल वाले पार्ट से ये, ये बना है और हेड वाले पार्ट से ये डेवलप होता है, ठीक है। और ये स्टार फिश है, अगर इसका एक फिन कट हो जाता है तो, अ, कुछ समय बाद जो है वो रीजनरेट हो जाता है और इस तरह से जुड़ के पहले जैसा हो जाता है। जैसे छिपकली की पूंछ कट जाती है तो फिर वो रीजनरेट होती है और एक नई पूंछ आ जाती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इनके टिश्यूज जो हैं वो सिंपल टिश्यूज होते हैं और हमारे जो हैं, हमें जो टिश्यूज पाए जाते हैं वो अगर एक बार हमारी बॉडी से अलग हो गए हैं तो दोबारा रीजनरेट नहीं होते हैं। तो प्लेनेरिया जो यहाँ पर फ्रेगमेंटेशन का एग्जाम्पल है और रीजनरेशन का एग्जाम्पल यहाँ पे स्टार फिश है। अब बाइनरी फिजन जो है ये सबसे एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की सबसे सिंपल मेथड होती है और ये सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिजम्स के द्वारा की जाती है। तो ऑर्गेनिजम्स को दो ग्रुप में रखा गया है। सेल के बेस पे देखा जाए तो ऑर्गेनिजम्स को बांटा गया है ग्रुप में उन, उनमें पाए जाने वाली सेल्स के बेस पर। किस टाइप की सेल पाई जाती है? अगर एक ही टाइप की सेल पाई जाती है तो उन्हें सिंगल सेल्ड Animals या ऑर्गेनिजम्स कहा गया। उन्हें यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिजम्स भी कहा जाता है। कुछ ऑर्गेनिजम्स ऐसे होते हैं जो कि जिनकी बॉडी डिज़ाइन सिंपल होती है, लेकिन वो बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की सेल से बने होते हैं तो उन्हें मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिजम्स कहा जाता है। कुछ ऐसे होते हैं जिनका बॉडी डिज़ाइन जो है वो वेल डिफ्रेंशिएटेड होता है वेल ऑर्गेनाइज्ड होता है सिस्टमेटिक होता है तो वो उनमें भी मल्टी सेल्स पाई जाती हैं मल्टी उन्हें मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिजम्स भी कहा जाता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल हम तो हम मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिजम्स की कैटेगरी में आते हैं। मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिजम्स की कैटेगरी में प्लांट्स और Animals को रखा गया है और यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिजम्स की कैटेगरी में है जितने भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, जैसे कि जो है माइक्रो ऑर्गेनिजम्स में है बैक्टीरिया और ईस्ट सॉरी फंगस एल्गी और प्रोटोजोअन ठीक है, प्रोटोजोअन वायरस, ये सब क्या होते हैं, अधिकतर जो होते हैं, वायरस का तो हम कह सकते हैं ये मल्टी सेल्यूलर होते हैं। अगर इनको होस्ट मिल जाए, किसी भी लिविंग बॉडी में अगर एक बार ये एंटर कर जाते हैं तो एज अ होस्ट है उसकी बॉडी में रहते हैं और उससे पूरा न्यूट्रिएंट्स लेते हैं। और इनकी, इनमें अगर एक बार डिवीज़न हो गया, एक बार सेल डिवीज़न से लाखों करोड़ों की संख्या में ये वायरस प्रोड्यूस करते हैं। और बैक्टीरिया का भी ऐसा ही है, बैक्टीरिया जो है ये भी मल्टी सेल्यूलर है और जो फंगस होती है ये भी मल्टी सेल्यूलर होती हैं। एक बार डिवीज़न से बहुत सारी ये सेल्स बनाती हैं और कई नए जीव बन जाते हैं। लेकिन अमीबा में क्या होता है, आप देखेंगे कि एक अमीबा है इस तरह से और इसका ये जो सेंटर वाला पार्ट है ये न्यूक्लियाई होता है और न्यूक्लियाई के अंदर जो है न्यूक्लियस है और ये साइटोप्लाज्म है, ठीक है। तो यहाँ ये न्यूक्लियाई है और ये आगे जाके इस तरह से इसका ब्रेकडाउन होगा, ये स्प्लिट्स हो जाती है दो पार्ट में इस तरह से, और सिंगल न्यूक्लियाई जो है आगे जाके दो डिफरेंट डिफरेंट न्यूक्लियस में चेंज हो जाता है और दो नए जीव बन जाते हैं। ये बॉडी डिवीजन की मेथड है, बाइनरी फिजन कहते हैं। तो एसेक्सुअल Reproduction का जो पांचवा टाइप हम पढ़ रहे हैं बाइनरी फिजन है, सॉरी फिजन होता है। और फिजन जो है इसको दो पार्ट में बांटते हैं, बाइनरी फिजन और मल्टीपल फिजन। तो बैक्टीरिया है, ईस्ट है, ये मल्टीपल फिजन के एग्जाम्पल है, क्योंकि इनमें एक बार अगर सेल डिवीजन हो गया तो लाखों करोड़ों की संख्या में नई सेल्स बनेंगी और नए बैक्टीरियाज या ईस्ट या फंगस प्रोड्यूस होगी। लेकिन बाइनरी फिजन का एग्जाम्पल है अमीबा, एक बार बॉडी डिवीजन हुआ तो दो नई सेल्स प्रोड्यूस होंगी, सिर्फ दो ही सेल बनेगी एक बार के डिवीजन से, ठीक ठीक है। तो सिंगल पेरेंट यहाँ पर क्या हुआ, डिवाइड हुआ और दो नई डॉटर सेल्स उन्होंने यहाँ पर प्रोड्यूस कर दी, ठीक है। अब Sexual Reproduction क्या है, हम Sexual Reproduction के बारे में पढ़ेंगे।
Sexual Reproduction जो है इसमें मेल और फीमेल दोनों ही सेक्स सेल्स या गैमेट्स की रिक्वायरमेंट होती है। और the reproduction in which organisms by the union of male and female sex cells is called sexual reproduction. Both males and females have special organs for this purpose. Special cells called gametes are produced by the reproductive organs. तो Sexual Reproduction जो है मेल और इसमें मेल और फीमेल सेक्स सेल्स की रिक्वायरमेंट होती है और मेल और फीमेल सेक्स सेल्स को गैमेट कहा जाता है जो कि रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स के द्वारा प्रोड्यूस होते हैं। मेल गैमेट को स्पर्म कहते हैं और फीमेल गैमेट्स को ओवम कहा जाता है। तो स्पर्म जो है और ये जो ओवम है ये प्लूरल फॉर्म है और ये ओवम जो ओवम की प्लूरल फॉर्म है ओवा, ठीक है, ओवा को एक भी कहते हैं और ये स्पर्म जो है ये सिंगुलर फॉर्म है और स्पर्म्स क्या होगी, प्लूरल फॉर्म होगी, ठीक है। द और यही स्पर्म और ओवम का जो यूनियन होगा या जब ये दोनों मिलेंगे तो इनके रिजल्ट्स में क्या होगा, इनके गैमेट जब मिलेंगे तो इनके रिजल्ट से जाइगोट बनता है। और जाइगोट्स क्या होता है, एम्ब्रॉय की इनिशियल स्टेज होती है। एम्ब्रॉय मतलब भ्रूण, जो भ्रूण बनता है उसकी इनिशियल स्टेज को जाइगोट कहा जाता है। और इस प्रोसेस को जिसमें मेल और फीमेल गैमेट यानी स्पर्म और ओवम का के गैमेट्स यूनाइटेड होते हैं, उन्हें उस प्रोसेस को Fertilization कहते हैं, ठीक है। The process by which male and female gametes produce zygote is called fertilization, ठीक है। अब Fertilization टू टाइप का होता है, External और Internal. तो External मतलब जो बाहरी Fertilization है और जो बाहर की ओर होता है बॉडी से बाहर, और Internal Fertilization जो है वो बॉडी में होता है, ठीक है। अब ये जो External Fertilization है ये एक्वेटिक Animals में पाया जाता है, जैसे कि मछलियां हैं, फ्रॉग्स जो है ये External Fertilization करती हैं। ये अपने अंडे जो हैं पानी में देते हैं, ठीक है। और जैसे किसी फ्रॉग, फ्रॉग जो होते हैं वो भी अपने एग्स जो है, फीमेल फ्रॉग क्या करती है, अपने एग्स जो है गड्ढों में रिलीज कर देती है। और बाद में जो है मेल फ्रॉग जो होता है और उन इस, उन एग्स को क्या करता है, फर्टिलाइज करता है। तो ये External Fertilization का तरीका है। और कुछ एम्फीबियंस है जैसे कि फ्रॉग हैं, टोड्स, ये भी क्या करते हैं वो जैसे ठहरे हुए पानी में अपने एग्स देते हैं, बहते हुए पानी में अपने अगर ये अंडे देंगे तो अंडे बह जाते हैं और फर्टिलाइज नहीं हो पाते, तो ये गड्ढे में अपने एग्स देती हैं। मछलियाँ जो है थोड़े बहते हुए पानी में अपने अंडे देती हैं, ठीक है। और इसमें क्या होता है कि एम्फीबियंस यानी जैसे कि फ्रॉग हैं, टोड्स हैं, इसमें मेल और फीमेल जो है एक दूसरे के कांटेक्ट में आते हैं और फीमेल जो है अंडे देती है और ये करीबन सैकड़ों की संख्या में होते हैं। और ये अंडे जो है एक जेली लाइक सब्सटेंस से कवर्ड होते हैं जो कि इन एग्स को नष्ट होने से प्रोटेक्ट करते हैं। और मेल जो है यहाँ पर स्पर्म्स डिपॉजिट करता है और पूरे एग्स को क्या करता है, फर्टिलाइज कर देता है। नाउ अब स्पर्म जो है उसकी एक टेल जैसी स्ट्रक्चर होती है और ये टेल जैसी स्ट्रक्चर जो है पानी में तैरने में और एग्स को फर्टिलाइज करने में हेल्प करती है। अब जैसे ही मेल और फीमेल गैमेट का फ्यूज़न होता है जो कि बॉडी के बाहर होता है, ठीक है, यानी फीमेल की बॉडी के बाहर अगर Fertilization हो रहा है तो उसे External Fertilization कहते हैं। अब Fertilization के बाद क्या होता है, जो एम्ब्रॉयज होते हैं उनको कंटिन्यू ग्रो करने की ज़रूरत होती है, तब जाके तो नए जीव बनेंगे। एम्ब्रॉय जो है आफ्टर एग, जो अंडे होते हैं ना, अंडों में से हैचिंग की प्रोसेस होती है। जैसे कि जो पक्षियों के अंडे होते हैं, मुर्गियों के अंडे, कभी आपने देखा होगा, आ, मुर्गी उस अंडे को प्रोटेक्ट करती है उस पर बैठकर और उसको हीट प्रोवाइड करती है और हीट से क्या होता है, एग में हैचिंग होती है और जो चिकन होता है उससे बाहर आता है फिर, ठीक है। तो ये External तरीका था। और Internal Fertilization जैसे कि आ, कुछ Animals हैं, पक्षी हैं, डॉग्स हैं, काउज हैं, गोट्स हैं। आ, मैंने यहाँ पर आपको बर्ड्स का एग्जांपल दिया था, लेकिन बर्ड्स जो है वो External Fertilization नहीं करती हैं, ठीक। मैंने आपको एग हैचिंग का एग्जांपल यहाँ पर दिया है। Internal Fertilization, तो Internal Fertilization जो है ये फीमेल की बॉडी में होता है और कुछ एनिमल जैसे कि बर्ड्स हैं, डॉग्स हैं, काउज हैं, गोट्स हैं, ये फर्टिलाइज इनकी बॉडी में, यानी जो Fertilization होता है वो फीमेल की बॉडी में होता है। और ह्यूमंस में यानी कि हम में भी Internal Fertilization पाया जाता है। अब नेक्स्ट है Oviparous and Viviparous organisms, तो या Animals. तो ओवी पैरस, ओवी का मतलब होता है ओवम, ओवम मतलब अंडे, एग्स, और वीवी मतलब जो कि जिनमें मैमरी ग्लैंड्स पाई जाती है। अब मैमरी ग्लैंड्स क्या होती है? मैमरी ग्लैंड्स उन जीवों में पाई जाती है जो कि स्तनपान करवाते हैं, अपना अपने बच्चों को जन्म देते हैं, अपने ही जैसे बच्चों को जन्म देते हैं और फिर उन्हें फीडिंग करवाते हैं। वो Viviparous Animals हैं। और ऐसे एनिमल्स जो कि अंडे देते हैं उन्हें Oviparous कहते हैं। और अब हम इनके बारे में पढ़ेंगे। ऑल ले egg laying animals are called oviparous, तो इसे अंडरलाइन कर लीजिए। फॉर एग्जाम्पल है lizards, frogs, fish, snakes, hens etcetera. इसमें क्या होता है कि एग जो है मदर की बॉडी, मदर की बॉडी क्या करती है, मैंने आपको अभी जस्ट एग्जांपल दिया था एक हेचिंग का कि बर्ड क्या करती है, बर्ड में से अंडे जब जो है अगर जो फर्टिलाइज्ड एग जब जब वो बाहर आते हैं और फिर उनको क्या करना रहता है, फर्टिलाइज एक्स्ट्रा Fertilization के बाद उनको जो है उनको सेव करना पड़ता है और अंडों की जो ऊपर की सेल होती है बहुत ही हार्ड होती है, तो उनको प्रोटेक्ट करना पड़ता है, हीट प्रोवाइड करना पड़ता है। और इसके लिए बर्ड्स क्या करती हैं, उन अंडों पर बैठती हैं और उन्हें गर्मी प्रोवाइड करती हैं और गर्मी प्रोवाइड करती हैं तो अंडा जो है एक गर्मी की वजह से जो है उसकी शेल टूटने लग जाती है, उसे एग हैचिंग कहते हैं और उसमें से फिर चिकन निकलता है। ठीक है, तो उनको जो है नेचुरली गर्मी जो है उनको मिलनी चाहिए, जो नेचुरल हीट होती है हैचिंग के लिए वो मिलना चाहिए, तभी जाकर इंक्यूबेशन हो पाएगा, अदरवाइज इंक्यूबेशन नहीं हो पाता है और अंडे में से बच्चे नहीं प्रोड्यूस होते हैं। बर्ड्स जो हैं वो ओविपेरस होती हैं, अंडे देती हैं और Fertilization के बाद जो जायगोट है वो भी रिपीटेडली डिवाइड होता है और और जायगोट डिवाइड होने के बाद जो है इसे फीमेल की बॉडी में ओविडक्ट में ट्रेवल कर दिया जाता है या सेंड कर दिया जाता है। और और एक हार्ड सेल डेवलप होती है एम्ब्रॉय के, जो एम्ब्रॉय रहता है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए कैल्शियम और फॉस्फेट की जो सेल होती है अंडे की वो कैल्शियम की बनी होती है, वो हार्ड होती है। और उसका क्या रोल होता है, वो एम्ब्रॉय को यानी जो बेबी की इनिशियल स्टेज होती है एम्ब्रॉय, तो उसको प्रोटेक्ट करती है। फिर उसके बाद क्या होता है, बर्ड्स अंडे देती हैं और एम्ब्रॉय को जो है तीन हफ्ते का समय लगता है यंग वंस बनने में। ठीक है, और बर्ड जो है अंडे पर बैठती है और उसको सफिशिएंट वार्म प्रोवाइड करती है, जो कि जैसा मैंने अभी आपको समझा। Viviparous क्या है, ऐसे Animals जो कि बच्चों को जन्म देते हैं, उन्हें फीडिंग करवाते हैं, Viviparous Animals कहते हैं। इनमें मैमरी ग्लैंड्स पाई जाती है और मैमल्स इस कैटेगरी में आते हैं। और एग्जाम्पल है rats, squirrels, cows, buffaloes and humans. यहाँ साइंटिफिक फैक्ट दिया गया है कि duck billed platypus is a mammal that lays egg. तो प्लेटिपस क्या होते हैं, ये मैमल्स होते हैं, लेकिन ये एक एक्सेप्शन है कि मैमल्स होने के बाद भी अंडे दे रहा है। ठीक है, तो Viviparous Animals में मैमल्स आ जाते हैं और मैमल्स क्या करते हैं, बच्चों को जन्म देते हैं, एग लेइंग नहीं करते हैं और उन्हें फीडिंग करवाते हैं। इनमें मैमरी ग्लैंड्स पाई जाती है, लेकिन डक बिल्ड प्लेटिपस ऐसा जीव है जो कि मैमल्स भी है लेकिन वो अंडे देता है। ठीक है, what is metamorphosis? Metamorphosis क्या होती है? तो बर्थ के बाद जो हैचिंग होती है और बच्चे प्रोड्यूस होते हैं, तो आगे जाकर जो है उनकी बॉडी स्ट्रक्चर में चेंज आता है और वो फाइनल स्टेज यानी एडल्ट स्टेज तक पहुंचते हैं। इस प्रोसेस को Metamorphosis कहते हैं। आफ्टर बर्थ और hatching the young ones of some animals undergo abrupt changes in their body structure until they reach adult stage. This natural process is called metamorphosis. ये Metamorphosis के एग्जाम्पल है, आप देखेंगे ये मॉस्किटो का लाइफ साइकिल है और ये फ्रॉग का लाइफ साइकिल है, जीवन चक्र बोलते हैं इसे हिंदी में।
और आपने देखा होगा ये न्यू हमने छोटा सा ह्यूमन मतलब हमारा जो बच्चे होते हैं हमारे, हमारी तरह दिखाई देते हैं। और या फिर बर्ड्स के अंडे को हैचिंग हैच करते हुए देखा होगा, हैच्ड चिक देखा होगा अपने बर्ड्स से, अंडे से बाहर आता हुआ चिक को देखा होगा, पिक्चर में देखा होगा। तो ये क्या होते हैं, अपने एडल्ट से सिमिलर होते हैं, यानी जो ह्यूमन बींग्स के बेबी होते हैं वो उनसे सिमिलर होते हैं, बर्ड्स के बेबीज उनसे सिमिलर होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर यंग वंस हम यूज कर सकते हैं, यंग वंस मतलब बच्चे, ठीक है। और कुछ केस ऐसे होती है स्टूडेंट्स जिसमें क्या होता है, Animals जो है वो ऐसा कुछ नहीं कर पाते हैं, यानी ना तो बच्चों को जन्म दे पाते हैं और ना ही अंडे प्रोड्यूस करते हैं, या तो उनको क्या होता है, उनके लिए जो है ये Metamorphosis प्रोसेस है कि बर्थ और जन्म, जन्म के बाद की प्रोसेस या हेचिंग के बाद की प्रोसेस है, जिसमें Animals को क्या होता है एडल्ट स्टेज तक पहुँचने के लिए कई स्टेप्स में, यानी तीन से चार स्टेप में से पास होना पड़ता है, गुजरना पड़ता है। तो और तब जाकर ही उन्हें उनकी जो एक्चुअल शेप है उनकी बॉडी का और स्ट्रक्चर है वो मिलती है। अब आप देखोगे इस तरह से ये स्टेप दी गई लाइफ साइकिल ऑफ मॉस्किटो की। तो मॉस्किटो के एग्स जो होते हैं ये गंदे पानी में रहते हैं और एक से बनता है लार्वा, लार्वा से प्यूपा और प्यूपा से एडल्ट बनता है। अब सिमिलरली अब हम फ्रॉग का देखें तो फ्रॉग में भी ये प्रोसेस होती है, उसका भी लाइफ साइकिल है, हर जीव का लाइफ साइकिल होता है। तो एग्स जो है ये पानी में रिलीज करते हैं, तालाब में यानी रुके हुए पानी में एग्स रिलीज करते हैं। और इनमें एग्स के बाद एग्स से क्या बनता है आगे जाके, एक जो है अर्ली टेडपोल में कन्वर्ट हो जाते हैं, फिर लेट टेडपोल बनता है, फिर यंग फ्रॉग बनता है, फिर वो एडल्ट में कन्वर्ट हो जाता है। अब हम देखेंगे, ठीक है, ये मॉस्किटो के एग्स हैं, ठीक है, पानी में दिए हैं, गंदे पानी में, फिर इस तरह से लार्वा बनता है। लार्वा बनने के बाद जो इस तरह की स्ट्रक्चर बनती है इसको प्यूपा बोलते हैं, फिर वो जाके एडल्ट मॉस्किटो में कन्वर्ट हो जाता है। Now frog का लाइफ साइकिल ये एग्स है, ये टेडपोल की इनिशियल स्टेज है, फिर टेडपोल आगे जाकर एक पूंछ जैसी स्ट्रक्चर इसमें डेवलप होती है, टेडपोल अर्ली टेडपोल्स है, अर्ली टेडपोल्स आगे जाके और मैच्योर जाते हैं, इन्हें लेट टेडपोल कहते हैं। फिर ये यंग फ्रॉग बन जाते हैं, यंग फ्रॉग में धीरे धीरे जो है एडल्ट फ्रॉग को जो है कन्वर्ट होते हैं और इनकी जो पूंछ है यहाँ से गायब हो जाती है, ठीक है, गायब यहाँ से प्यूज, ये जो पूंछ वाला या टल वाला जो पार्ट होता है ये एडल्ट फ्रॉग में नहीं पाया जाता है। अब आपने दोनों ही केस में क्या ऑब्जर्व किया है, इंटरमीडिएट स्टेज, ठीक है। तो इंटरमीडिएट स्टेज में आपने क्या देखा है कि जो यंग वंस है वो एडल्ट में, एडल्ट स्टेज तक पहुँचने में कई अलग-अलग स्टेज बताता है। तो आप देखोगे ये सारी स्टेज एक दूसरे से डिफरेंट है, ठीक है। टेडपोल जो है वो बहुत हद तक जो है एडल्ट फ्रॉग की तरह सिमिलर दिखाई देता है और प्यूपा जो है वो जो है बहुत ही सॉरी टेडपोल जो है, I am sorry, tadpole जो है वो अर्ली यानी जो एडल्ट फ्रॉग है उससे बहुत ही डिफरेंट दिखाई देता है और प्यूपा जो होता है वो एडल्ट मॉस्क्यूटो से बहुत ही डिफरेंट दिखाई देता है। बाद में उसमें से इस तरह से विंग्स आने लग जाते हैं और एडल्ट फ्रॉग में तो आप देखोगे यहाँ पे जो टेल थी वो गायब हो जाती है, टेल हट जाती है, ठीक है। The transformation of tadpole into adult frog और pupa into an adult mosquito through abrupt change is the example of metamorphosis. तो Metamorphosis के एग्जाम्पल्स हैं life cycle of mosquito and life cycle of frog. Okay, now students reproduction in humans. तो हमें जो रिप्रोडक्शन होता है या मोड ऑफ रिप्रोडक्शन जो है Sexual Reproduction पाया जाता है और इसमें Sexual Reproduction में दोनों ही मेल और फीमेल गैमेट्स की रिक्वायरमेंट होती है और जायगोट प्रोड्यूस होता है और जायगोल जायगोट जो है एम्ब्रॉय की इनिशियल स्टेज होती है। अब Male Reproductive system के बारे में हम पहले पढ़ेंगे। तो Male Reproductive system जो है मेल गैमेट को प्रोड्यूस करता है जो कि स्पर्म्स की फॉर्म में होते हैं। स्पर्म्स जो होते हैं जो ये इलोंगेटेड होते हैं, लंबी और स्मॉल साइज सेल होती है, तो इसमें इस तरह से जो है टेल जैसी स्ट्रक्चर डेवलप होती है। और जो एक सिंगल स्पर्म है वो एक सिंगल सेल होता है। हर स्पर्म में एक सिंगल सेल पाई जाती है और और जितने भी सेल कंपोनेंट्स होते हैं जैसे कि जो साइटोप्लाज्म है, माइटोकॉन्ड्रिया है, गोल्जी अपैरेटस है, लाइसोसोम है, सब सेल्स में पाए जाते हैं, राइबोसोम्स भी पाए जाते हैं, ठीक है। और इनकी जो बॉडी है आप देखेंगे दो पार्ट में इस तरह से बटी हुई है। ये वाले पार्ट को हेड बोलते हैं, ये वाले पार्ट को टेल बोलते हैं। और स्पर्म जो होते हैं ये टेल की हेल्प से स्विम करते हैं, स्विम यानी तैरते हैं, ठीक है। Male Reproductive system consist of following organs. तो टेस्टिस, वास, वासा डिफरेंशिया और स्पर्म डक्ट्स, यूरिथ्रा और पेनिस। तो टेस्टिस जो है ये मेल की बॉडी में पेयर में जोड़ों में रहते हैं। आप ये देखेंगे इस तरह से ही ये दो जोड़ों में पाए जाते हैं और ये बॉडी के बाहर एब्डोमिनल कैविटी में होते हैं और पाउच की तरह रहते हैं, स्किन के पाउचेस लगे होते हैं। तो टेस्टिस को प्रोटेक्ट करने के लिए स्किन के पाउचेस होते हैं जिन्हें स्क्रोटल सेक्स कहा जाता है। और टेस्टिस जो है स्पर्म्स को प्रोड्यूस करते हैं जो कि स्पर्म को प्रोड्यूस करते हैं और मेल हार्मोन यानी कि टेस्टोस्टेरोन को प्रोड्यूस करते हैं। तो टेस्टिस से प्रोड्यूस होता है टेस्टोस्टेरोन। ये टेस्टिस की स्ट्रक्चर है, आप देखेंगे यहाँ पे ये टेस्टिस है इस तरह से और यहाँ पर जो स्किन की कवरिंग की गई है, है ना, स्किन, इसको स्क्रोटल सेक्स कहेंगे, पाउच ऑफ स्किन को स्क्रोटल सेक्स कहेंगे, ठीक है। वासा डिफरेंशिया और स्पर्म डक्ट्स। तो स्पर्म जो है आ, ये क्या करते हैं, टेस्ट स्पर्म जो है टेस्टिस के द्वारा रिलीज़ किए जाते हैं। ये जो दो पेयर एक पेयर का जो a pair of narrow duct जो ये नलियाँ निकली है ना, इसमें से पतली सी सिकड़ी हुई नली जो निकली है टेस्टिस जो स्पर्म रिलीज़ करते हैं, इन्हीं से पास होकर जो है वासा डिफरेंशिया इन्हें आता आता है। इस, ये जो डक्ट है स्पर्म डक्ट इसको क्या बोलते हैं? वासा डिफरेंशिया। वासा डिफरेंशिया क्या है? आ, ये इसकी प्लूरल फॉर्म है। किसकी? वास डिफरेंस की। तो इसको वास डिफरेंस भी बोलते हैं और इसका प्लूरल फॉर्म है वासा डिफरेंशिया। और सिंगुलर होती है इसका वास डिफरेंस और इसको स्पर्म डक्ट्स भी बोलते हैं। स्पर्म जो है वास डिफरेंस से मूव करते हैं और जो मेल रिप्रोडक्टिव ग्लैंड्स होती हैं जिस, जो कि फ्लूइड की फॉर्म में होते हैं, उनमें जाकर मिक्स हो जाते हैं। तो कहने का अर्थ है कि जो स्पर्म्स होते हैं वो एक फ्लूइड में डूबे रहते हैं जिसे सेमन कहते हैं। और ये जो इसका जो सिक्रीशन होता है रिप्रोडक्टिव ग्लैंड्स के द्वारा होता है और ये जो सीमन होते हैं स्पर्म्स को नरिश करते हैं और उनको पोषण प्रोवाइड करते हैं और उनकी मोबिलिटी को, उनके स्थायित्व को, स्थिरता को क्या करते हैं, बढ़ाते हैं। यूरेथ्रा, यूरेथ्रा आप देखो कि कहाँ ये यूरेथ्रा है, ये वाला जो पार्ट आपको दिख रहा है यूरेथ्रा है। और जो वास डिफरेंस जो है इसी में से ही ओपन होता है। ये जो नली है यूरेथ्रा में ही खुलती है और जो कि पतली सी सकड़ी सी नली है जो कि यूरिनरी ब्लैडर से निकलती है। यूरिनरी ब्लैडर से यहाँ से यूरेथ्रा निकली है और ये हमारी एक्सक्रीटरी सिस्टम का एक पार्ट है और यहीं से यूरिनेशन भी होता है और यहाँ से ही जो है सीमन प्रोड्यूस होता है, सीमन रिलीज होता है, स्पर्म भी इसी के थ्रू रिलीज किए जाते हैं और इस पार्ट को पेनिस कहते हैं। और ये एक External मेल जेनाइटल ऑर्गन होता है, ठीक है। इसका क्या फंक्शन होता है, ये जो है सीमन को फीमेल की वेजाइना में ट्रांसफ़र करता है और जो यूरिन है और सीमन जो है उसको पा, उनको पास करने का ये सिर्फ एक सिंगल मीडियम है। फीमेल रिप्रोडक्टिव सेल, तो फीमेल रिप्रोडक्टिव जो है सेल्स को हम क्या बोलते हैं, एक्सोरोवा बोलते हैं। और Female Reproductive system के जो पार्ट्स हैं, पहला पार्ट है ओवरी, ये राउंड शेप की होती हैं और ये लोअर एब्डोमिनल कैविटी में पाई जाती है फीमेल की। और ओवरीज का काम होता है एग्स और ओवम को प्रोड्यूस करना और ये फीमेल सेक्स हार्मोन ऑस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरॉन को प्रोटेक्ट प्रोड्यूस करती हैं। ऑस्ट्रोजन ये हार्मोन जो है मेंस्ट्रुअल साइकिल्स में हेल्प करता है और प्रोजेस्टेरॉन जो है फीमेल की प्रेगनेंसी के टाइम पर जब बेबी का बर्थ होता है उसमें जो है ओवरीज ये वाला हार्मोन रिलीज करती है जिससे बेबी के बर्थ में आसानी होती है।
नाउ ये है पार्ट, आप देखोगे फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है, इस पार्ट को बोलेंगे, ये जो फिंगर लाइक जैसे प्रोजेक्शन आपको दिख रहा है, फिंगर लाइक स्ट्रक्चर है इस तरह से है। और ये फेलोपियन ट्यूब होती है, ये जो राउंड शेप में आपको दिख रहे हैं दो पेयर में, ये ओवरीज है और ये हमारा यूटेरस है। और ये इसे पतली सी नली दिख रही है, इसको सर्विक्स कहते हैं, ये वेजाइना है, ठीक है। तो फेलोपियन ट्यूब्स के बारे में पहले हम पढ़ेंगे, इसको ओविडक्ट्स भी कहते हैं। जिस तरह से हमने Male Reproductive system में स्पर्म डक्ट्स के बारे में पढ़ा था और जिनको वास डिफरेंस कहते हैं। फीमेल में फेलोपियन ट्यूब्स होती हैं। तो ओवियम जो होता है, जब ओवरी के द्वारा ओवियम रिलीज किया जाता है, यहाँ से जो है ओवियम रिलीज किया जाता है और यहाँ से पास, ठीक है, ठीक है, और ये फेलोपियन ट्यूब में रहेंगे। तो ये जो है ओविडक्ट्स में पास कर दिए जाते हैं। ओविडक्ट कहाँ है? ये ओविडक्ट है, यहाँ पर पास कर दिए जाते हैं। और जब स्पर्म और ओवियम मिलते हैं तो Fertilization टेक्स प्लेस होता है और ये यूटेरस में होता है, गर्भ में होता है, वोम में होता है। तो ये जो वोम होता है, यूटेरस जो है, ये किस शेप में आपको दिख रहा है? नाशपाती के शेप का है, पियर शेपेड होता है। इसकी वॉल जो है मोटी होती है और मस्कुलर ऑर्गन की बनी होती है। और यहाँ पर क्या होता है, जायगोट जो है यहाँ पे जो बेबी की पहली स्टेज है यहाँ पर ग्रो करती है। और द जो नैरो पार्ट होता है ये इसके सर्विक्स कहते हैं, यूटेरस का जो नैरो पार्ट है सर्विक्स कहलाता है। और वेजाइना जो है ये फीमेल जेनाइटल ऑर्गन होता है, फीमेल गोनाड्स होते हैं और जो कि मेल्स के द्वारा रिलीज, मेल के द्वारा रिलीज किए गए स्पर्म्स को रिसीव करती हैं। अब बेबी कैसे बोर्न होता है, how a baby is born, बच्चे का जन्म कैसे होता है। तो जब मेल और फीमेल गेमेट्स मिलते हैं, यानी स्पर्म और ओवम्स मिलते हैं और फ्यूज़ होते हैं और एक सिंगल सेल बनाते हैं जिसे जायगोट कहते हैं। और ये जायगोट जो है कहाँ होता है, ओविडक्ट में होता है। इस पूरी प्रोसेस को Fertilization कहते हैं। इस प्रोसेस में क्या होता है, स्पर्म का न्यूक्लियस जो है ओवम के न्यूक्लियस के साथ फ्यूज़ होता है और एक सिंगल न्यूक्लियस बनाता है। तो ये जो ये वाला पार्ट आपको दिख रहा है ये स्पर्म है और ये जो राउंड शेप में पूरा दिख रहा है ओवम, ये दोनों में इस तरह से मिलते हैं और एक पार्ट बन जाता है। और आगे जाके वो जायगोट और जायगोट से फिर एम्ब्रॉय और एम्ब्रॉय से फिर बेबी की जो आगे की बर्थ की स्टेज होती है या फिर जो एम्ब्रॉय की अलग अलग स्टेजेस होती हैं उससे पास होता है। अब Fertilization में क्या होता है कि जायगोट जो है ओविडक्ट में मूव करता है और एक बॉल शेल में डिवाइड हो जाता है, इसे एम्ब्रॉय कहते हैं। एम्ब्रॉय जो है यूटेरस में पहुंचता है और उसकी वॉल से चिपक जाता है और इस प्रोसेस को इम्प्लांटेशन कहते हैं। और, और जब फीमेल की बॉडी में इम्प्लांटेशन हो जाता है तो फीमेल को प्रेग्नेंट कहते हैं कि, और या फिर उसे हम कहते हैं कि उसने कंसीव कर लिया है, ठीक है। और एम्ब्रॉय जो है वो ग्रेजुअली डेवलप होता है दो बॉडी पार्ट्स में, फिर धीरे धीरे जो उसकी स्टेज होती है, हैंड्स बनते हैं, लेग्स, हेड, आईज, ईयर्स बनते हैं। इस स्टेज को जिसमें सारे बॉडी पार्ट जो है आइडेंटिफाइड होते हैं उसे फीटस कहते हैं।
अब ग्रोइंग फीटस जो होता है, एम्ब्रॉय जो होता है उसको नरिशमेंट मिलता है मदर की बॉडी के थ्रू और मदर की बॉडी जो है उसमें एक प्लासेंटा होती है। प्लासेंटा को हम एम्बिलिकल एम्बिकल अम्बिकल कॉर्ड भी कॉर्ड भी कहते हैं, नली होती है ये, जो कि मदर के गर्भ से जो है, जो बच्चा होता है उससे जुड़ी होती है पेट से। तो पेट जो हमें न्यूट्रिशन मिलता है, जो हम फूड लेते हैं, वो प्लासेंटा के थ्रू जो है या अम्बिकल एम्बिलिकल जो कॉर्ड होती है उसके थ्रू मदर की बॉडी मदर की बॉडी से बच्चे को जो है मिल जाता है। तो ये क्वेश्चन है कि बच्चा नौ महीने तक माँ की गर्भ में रहता है और वहाँ पर उसका नरिशमेंट कैसे होता है। तो एक प्लासेंटा या अम्बिलिकल कॉर्ड उसमें पाई जाती है जो कि मदर मदर के जो पेट है उससे बच्चे के नाभि में जुड़ी हुई रहती है। तो जो पोषण मदर को मिलता है वो बच्चे को मिलता है इसी कॉर्ड के थ्रू। और फीटस पूरी तरह से डेवलप हो जाता है तो मदर जो है बच्चे को जन्म देने के लिए रेडी होती है या जन्म देती है और ये जन्म, ये Fertilization का पूरा प्रोसेस जो पीरियड होता है Fertilization और बच्चे के जन्म तक का, इसको हम गेस्टेशन पीरियड कहते हैं। और गेस्टेशन पीरियड जो है फोर्टी वीक्स का और ह्यूमन में यानी कि हम में नौ महीने का होता है, ठीक है। और यहाँ पर आपको यहाँ सभी सारे जीवों का जो है कुछ जीवों का हम कह सकते हैं सम Animals आप देखोगे यहाँ दिए गए हैं जिनका गेस्टेशन पीरियड दिया गया है। बिल्ली का है 58 से 65 डेज, चिंपांजी का है 230 से 250 डेज, काऊ का है 270 से 290 डेज, डॉग का 58 टू 70 70, एलिफेंट का 640 टू 645, इसी तरह से और भी ऑर्गेनिजम्स का जो है यहाँ पे गेस्टेशन पीरियड दिया गया है। Now students, delivery of a child. अब बच्चे की डिलीवरी कैसी होती है? तो जैसे ही गेस्टेशन पीरियड कंप्लीट होता है तो मदर को क्या होता है, पेन होता है और इस पेन को लेबर पेन कहते हैं और ये कुछ घंटे के लिए होता है, ये बहुत ही पेनफुल पेनफुल होता है। कुछ मदर्स जो होती हैं बेबी को नॉर्मली डिलीवर करती हैं तो इस मेथड को नॉर्मल डिलीवरी कहते हैं और कुछ ऐसी होती हैं जिनकी प्रेगनेंसी में कॉम्प्लिकेशंस होते हैं तो उनका जो बच्चे का बच्चे की जो डिलीवरी होती है वो सीजर के माध्यम से होती है तो उसे सीजेरियन डिलीवरीज कहा जाता है। और कई बार ऐसा होता है कि बच्चे का जो गेस्टेशन पीरियड होता है, सॉरी बच्चे का जो जन्म का समय होता है वो नौ नौ महीने के पहले ही हो जाता है और इस पीरियड में क्या होता है, प्री मेच्योर बेबीज प्रोड्यूस होते हैं और उन्हें बहुत ही स्पेशल केयर की ज़रूरत होती है, ठीक है। अब स्टूडेंट्स यहाँ पर जो चैप्टर एट कंप्लीट होता है, नेक्स्ट वीडियो में हम चैप्टर की एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे।